हेलो दोस्तो आज इस वीडियो में हम आपको आशीका सुर्वी की लाइफस्टैल के बारे में बताएंगे आपको बता दे कि आशीका रोडीज सीजन 19 की कंटेस्टेंट है वो रोडीज में प्रिंस नरूला की गैंग से खेल रही है चलिए शुरू करते हैं ये वीडियो पर उससे पहले अगर आप भी रोडीज देखना पसंद करते हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करें आशीका बेप्रोफेशन एक एथलेट होने के साथ-साथ मलककम प्लेयर भी है जिसके कारण उने मलककम गर्ल भी कहा जाता है आशीका ने हाली में अपने टेलिविजन डेब्यू रोडी सीजन 19 कर्मिया कांट से किया है आशीका का जनम 17 जून 2001 का हुआ था जिसके अकॉर्डिंग वो अभी 22 साल की है उनका जनम मुंबई महरास्टर में हुआ था आशीका को ट्रेवलिंग और मोटर राइडिंग का बहुत शौक है आशीका अनमैरिड है आशीका ने अपनी फादर की फोटोस को सोचल मीडिया पर शेयर की है पर उनका नाम अभी तक अन्नोन है आशीका की मदर का नाम ओमाना सुर्वे है आशीका के दो सिब्लिंग भी है जिसमें भाई का नाम अतंग सुर्वे है और बहन का नाम नियती सुर्वे नियती भाई प्रोफेशन कोरिग्राफर है आशीका ने अपनी बैक नेक पर इंग यांग टैटू imprint कराया है there is also one more tattoo in front of her neck जैसा कि हमने आपको बताया आशिका को traveling पसंद है जिसके लिए आशिका ने recently KTM bike purchase की है बात करें लव लाइफ की तो rumors है कि आशिका अपने gang के fellow contestant वसु जैन को date कर रही है आशिका और वसु ने दोनों इस पर कोई commitment नहीं दिया है आशिका के instagram पे 38.2 के followers है इसमें वो sports और fitness related videos upload करती है जैसा कि हमने बताया कि आशिका प्रिंस नरूला के gang member है वो अपनी performance के कारण आशिका ने ये साबित किया है कि कैसे वो प्रिंस नरूला की gang में best fit है आशिका को ही शो में आगे ले जाना चाते है तो guys ये थी आशिका की कहानी आपको आशिका कैसी लगती है हमें comment करके जरूर से बताए So that's it for today We hope आपको आज की वीडियो पसंद आईए हो If yes तो वीडियो को लाइक करना ना भूले और ऐसे ही और वीडियो के लिए Don't forget to subscribe to the channel